Hello friends, welcome to Kittu dream house. Friends, आज फिर हाजिर हुई हूँ आपके लिए न्यू टिप्स लेकर के। फ्रेंड्स, आप देख रहे हो ये मैं क्या ले रही हूँ। जैसे कि हमने अपनी गार्डन को फिर से हरा भरा करना है, जल्दी से जल्दी ग्रोथ करनी है अपनी गार्डन की, फिर से हमने पहले जैसा बनाना है, या फिर कोई बूटा सूख रहा है, उसकी ग्रोथ नहीं हो रही, फ्लावरिंग नहीं हो रही, न्यू न्यू ब्रांचेस नहीं आ रही, या फिर फ्रूटिंग नहीं दे रहा वो बूटा, चाहे फूल का हो या फिर वेजिटेबल या फिर फ्रूट का हो, या फिर कोई बड़ा ट्री अगर हमने कोई फ्रूट का लगाया हुआ है उस पर फ्रूटिंग नहीं आ रही है, उसके लिए ये अमृत है जो मैं अपनी वेजिटेबल में डाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स, आप जानोगे कि हमने कहाँ से लिया ये अमृत। तो देखिए, मैं अपनी गार्डन को फिर से हरा भरा बनाऊंगी इस वाले अमृत पिला करके अपनी गार्डन को। तो देख रहे हो, चलो जानते हैं कैसे हमने इस अमृत को तैयार किया है और कहाँ से लिया है। तो मैं ऊपर माउंटी पे जाती हूँ। ऊपर माउंटी पे मैंने रखा हुआ है इस अमृत का खजाना। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं माउंटी पे आ गई हूँ और यहाँ पे रखा हुआ है मैंने ये खजाना। जैसे ये लोहे की पेटी है, जैसे पुराने टाइम में इसमें बिस्तरा वगैरह रखा करते थे हमारे बुजुर्ग। तो देखिए, मैंने इसमें टू पार्ट किए हुए हैं। एक पार्ट में मैंने किचन वेस्ट भरा हुआ, दूसरा खाली है। खाली वाले पार्ट में बन के आ रहा है वो लिक्विड खाद, जिसको मैं अमृत कह रही हूँ। और मैं ऐसे ही खुला रखती हूँ, इसको बंद नहीं करती हूँ। देखिए, यहाँ पे ये डाउन वाला पासा है और यहाँ पे मैंने इस कोने में हॉल किया हुआ है और ये सारा लिक्विड जो है किचन वेस्ट गल जाता है, गल करके उसका लिक्विड बन के इस कटोरे में आता है। जैसे कि ये जिसमें पॉट रखते हैं ना हम, जो कटोरा सा होता है नीचे रखते हैं, जिसमें पॉट रखते हैं, वो वाला ये कटोरा है। और ये मैंने इसके नीचे रखा हुआ था। डाउन वाला पासा इधर है, अप वाला पासा उधर है। उधर मैंने इस पेटी के नीचे डेढ़ इंच ईंट रखी हुई है और इस साइड एक ईंट रखी हुई है। और उस एक ईंट के कारण उधर से वो रुड़ करके इधर आ जा, जा करके इसमें लिक्विड इकट्ठा हो जाता है। और ये लिक्विड देख रहे हो आप कितना अच्छा है ना, एकदम कलर देखिए इसका कितना डार्क है। और इसको मैं इकट्ठा कर लिया करती हूँ, जब हमारा किचन वेस्ट सड़ता है तब ये निकलता है। और इसको मैं इकट्ठा कर लेती हूँ और जब यूज़ करना मैंने अपनी गार्डन में तब यूज़ कर लेती हूँ। आप समझिएगा यही कारण है हमारी ग्रीन गार्डन का।
तो देखिए मैं यहाँ पे फाइव लीटर की ये कैनी ले रही हूँ और मैंने इसमें इसको डाल दिया है और मैं फिर से इसी बोरी में, नेट वाली बोरी में डाल करके फिर मैं उसके नीचे रख दूँगी, फिर भर जाएगा, फिर मैं इस कैनी में डाल दूँगी। जितना मैंने यूज़ करना उतना यूज़ करूँगी और इसको कम से कम यूज़ करना फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा, इसको डायरेक्ट नहीं डालना, नहीं तो हमारे बूटे सूख जाएँगे। जैसे कि किसान भाई सब्जियाँ में अपनी सब्जियों में जैसे कि खेतों में यूरिया वगैरह डालते हैं, अगर वो कम डालते हैं ग्रोथ होने के लिए और जैसे उसको ज़्यादा डाल देंगे तो वो उसको जाल भी देते हैं, जला भी देते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे किट्टू का टोए कप ले रही हूँ और बहुत ज़्यादा नहीं लेना, मैंने सिक्स लीटर पानी में डाल रही हूँ। सिक्स लीटर बाल्टी, सिक्स लीटर पानी की ये बाल्टी है। देखिए मैंने भर के भी नहीं डाला इसको, टोए कप को छोटा सा, जैसे बॉटल का बड़ा सा ढक्कन हो, कुछ इस तरीके का। और ये इतना सारा बच गया है और इसको हम पूरी गार्डन में यूज़ कर सकते हैं, बट मैंने पहले यूज़ कर दिया है, इसलिए मैं आपको थोड़ा सा कर दिखाऊंगी। और इसको जैसे हफ्ते दस दिन में एक बार यूज़ कर सकते हैं। इससे हमारी गार्डन जो है हरी भरी सी रहती है और खूब फल आता है, हमारे वेजिटेबल काफ़ी फ्रूटिंग आती है, काफ़ी फ्लावरिंग आती है, बहुत जल्दी ग्रोथ करता है कोई भी बूटा हो, भले वो फूल का हो या सब्जी का हो या फिर फ्रूट का हो, कोई भी बूटा हो, इससे बहुत जल्दी ग्रोथ करता है। तो फ्रेंड्स ये हमारी सब्जियों के लिए अमृत है, इसको आप अपनी गार्डन में ज़रूर शामिल कीजिएगा। जो फ्रेंड्स पहले से ही गार्डनिंग कर रहे हैं, किचन वेस्ट इकट्ठा करते हैं, उनको तो पता है पहले ही, वो फ्रेंड्स तो पहले से ही जानते हैं। और जो फ्रेंड्स न्यू हैं, आज भी बहुत फ्रेंड्स हैं जिनको इस खाद के बारे में नहीं पता, और वो ही है ना, हींग लगे ना फटकड़ी, तो काफ़ी सस्ता, मतलब फ्री में, सस्ता क्या फ्री में, नहीं तो क्या होगा, किचन वेस्ट इकट्ठा करते हैं, वो इधर उधर बिखरता है और उसके ऊपर मच्छर मक्खी आते हैं, बीमारी का कारण बन जाता है। फिर हम कुछ ही दिनों में अपना मन भर लेते हैं कि हम नहीं इकट्ठा करते, वो तो बो आती है, गंदा होता है, वो फर्श गंदा हो जाता है, ये होता है। अगर हम उसके नीचे ऐसे इस तरीके से नेट वाली बोरी से ढक करके रख देंगे या फिर कोई और इंतज़ाम आपके पास है, कॉटन का कपड़ा कोई भी, उसके ऊपर बांध करके रख देंगे तो मच्छर मक्खी नहीं आएंगे। आपने देखा मैंने वीडियो बना रही हूँ, कहीं मच्छर मक्खी दिखा। और फ्रेंड्स ये देखिए जो मैंने ताज़े फूल से गेंदे के पौध तैयार की है। देखिए आपके सामने मैंने इस पॉट में ये लगाया था, गमला भरा था और ये मैंने सूखे हुए बूटे लगाए थे गेंदे के और उन पे से ताज़े फूल तोड़ करके इस मिट्टी में डाले थे। आप देख रहे हो सारी पौध तैयार हो गई है। ताज़े फूल से इस तरीके से पौध तैयार होती है। लेकिन वो ही जैसे मैंने उस दिन भी बताया था कि ब्लैक धारी हो फूल में, तब वो फूल पक्का है, उससे पौध तैयार होएगी। अगर नहीं ब्लैक धारी है तो नहीं होगी। तो देखिए कितने हेल्दी हो गए ये गेंदे के बूटे। आपके सामने लगाए थे ना मैंने, सूखे सूखे से छोटी बॉटलों में से निकाल करके लगाए थे। और इस इस गुलाब के रोज़ के ऊपर भी मैंने वीडियो बनाई थी, जो मैंने कलम काट करके इस पॉट में लगाई थी। और ये बेल थी, ये फिर बेल का रूप ले रही है, देखिए एक साइड में बढ़ रही है और काफ़ी अच्छा उस पर रोज़ भी खिला है। और ये देखिए टमाटर मैंने उसकी जड़ में डाले हुए हैं, ये तो मैंने टब में लगाए हुए हैं और इसमें से भी मैंने बहुत टमाटर हार्वेस्ट किए हैं। जिस बात, जिसकी मैं बात कर रही हूँ, ये टमाटर देखिए गेंदे के, इसके गुलाब के फूल की जड़ में मैंने ग्रो किए हुए हैं, काफ़ी पौध हुई है टमाटर की। और इस वाले टब वाले में भी मैं डाल रही हूँ, इसमें से मैंने काफ़ी टमाटर लिए। यहाँ पे देखिए मैंने शिमला मिर्च जैसे बनाई थी, उसके सीड्स डाले थे, काफ़ी अच्छे पौध तैयार हो गई है। इसी तरीके से जब भी जो भी सब्जी हम घर में बनाते हैं उसके सीड्स आप डाल सकते हैं। कई फ्रेंड्स मुझे पूछते हैं आप प्लांट कहाँ से लाते हैं, प्लांट कहाँ से लेकर के आते हैं, ये सीड्स कहाँ से लाते हैं। फ्रेंड्स मैं कहीं से नहीं लाती, मैं तो अपनी जो सब्जियाँ बनाती हूँ घर में उन्हीं के सीड्स डाल देती हूँ कहीं भी, और वो ग्रोथ हो जाते हैं, उनकी पौध तैयार हो जाती है। बट ध्यान रखना, बस नेल्स से दबा करके देखना, अगर वो पक्का है तो ज़रूर पौध तैयार होएगी, अगर वो नेल से कट जा रहा है तो उससे पौध तैयार नहीं होगी। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट टाइम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जो न्यू फ्रेंड्स हैं वो वीडियो को जो है सब्सक्राइब कर लें चैनल को, और जो फ्रेंड्स पहले से ही मेरे फ्रेंड्स काफ़ी प्यार से वीडियो देखते हैं, जो मेरे काफ़ी अच्छे फ्रेंड्स हैं, जो मुझे प्यार करते हैं, वो कमेंट भी मुझे देते हैं और मुझे कुछ पूछते भी हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है। मैं भी वीडियो डाल करके वेट करती हूँ कि मेरे फ्रेंड्स मुझे क्या पूछेंगे। जैसे काफ़ी फ्रेंड्स बोलते हैं कि हम आपकी वीडियो का वेट करते हैं, जैसे आप मेरी वीडियो का वेट करते हैं तो मैं भी आपके कमेंट का वेट करती हूँ कि फ्रेंड्स क्या पूछेंगे और मैं खुशी खुशी उनको उत्तर दूँ। तो ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। यहाँ पे देखिए ये बैंगन का बूटा जो टूटा था ना, नीचे देखिए जड़ में कितने सारे इसमें बैंगन लगे हुए हैं, ऊपर से टूट गया था, नीचे लगे हुए हैं। और दूसरे वाले जो बूटे हैं बैंगन के, जो दूसरे वाले टूटे हैं, उनको भी मैंने फिर से हरा कर लिया है। टूट गए थे बट मैंने कटिंग करके उनको फिर से हरा कर लिया है और काफ़ी अच्छी ग्रोथ कर रहे हैं। नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाने की कोशिश करूँगी। तो ओके फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं। देखिए मैं न्यू न्यू शिमला मिर्च की पौध लगा रही हूँ उठा करके उधर इधर से। कहीं भी मैं सीड्स डाल देती हूँ, कहीं भी हो जाती है। Okay friends.